नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Parva Tyohar Totke. मकर राशि, आज का दिन ठीक है। पारिवारिक समस्याओं का समाधान निकलेगा। रुक, जो भी रुका हुआ आपका अटका हुआ कार्य है वो आज बन जाएगा और भाग्य के दृष्टिकोण से ठीक है। व्यापारी भाइयों को व्यापार का विस्तार के लिए किसी अनुभवी व्यक्ति की सलाह लेनी चाहिए। नौकरी करते हैं, कार्य क्षेत्र में सहयोगियों की गलती को अनदेखा करना होगा आपको और मित्रों के साथ किसी कार्यक्रम में सम्मिलित हो सकते हैं। धर्म कार्य में भी रुचि बढ़ेगा। धन संबंधी मामलों में बड़ा रिस्क मत उठाइएगा, रिस्क लेने से बचें। नौकरी में उच्चाधिकारी से निकटता का लाभ जरूर मिलेगा। जो व्यापारी भाई हैं, इनकम बढ़ेगा। व्यापारिक यात्रा के योग हैं और पैतृक धन संपत्ति मिलने के योग हैं। वैसे परिवार में कोई मांगलिक कार्यक्रम हो सकता है और प्रेम संबंध में अगर आप हैं तो धन, उपहार, मान सम्मान का लाभ होगा। तो इस समय खासकर देखिए किसी परिजन के स्वास्थ्य का थोड़ा सा आपको ख्याल रखना चाहिए और परिवार में कोई मांगलिक कार्यक्रम होगा, लेकिन पैतृक संपत्ति भी प्राप्त होगा, तो प्रयास जरूर कीजिएगा। भगवान को आज पीले पुष्प अर्पित करके ही दिन की शुरुआत कीजिएगा तो उत्तम और काफ़ी उन्नति होगी। फोकस बनाए रखें काम पर, जितना ज़्यादा मेहनत करेंगे उतनी बड़ी सफलता है। कुछ नया सीखकर आप अपने प्रोजेक्ट को बेहतर कर सकते हैं और ध्यान देने की आवश्यकता है धन के मामलों में, तब जाकर आप बेहतर बचा भी पाएंगे। हालांकि यात्रा वगैरह के भी योग हैं, थोड़ा सा अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। किसी भी तरह का बाहरी हस्तक्षेप आपके घर परिवार में कलह मचाएगा, इसलिए लोगों पर भरोसा करना बंद करें, घर की बातें लोगों को ना कहें। तो सुख समृद्धि के योग हैं आज, लेकिन थोड़ा सा आपको अपनी तरफ से भी ध्यान देना है। और दूसरा, किसी को भी धन उधार ना दे वरना धन हानि होगा। कोई भी बड़ा डिसीजन धन कहीं इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आज ना करें, नहीं तो दिक्कत होगी। पॉजिटिव सोच बनाए रखें, पूजा पाठ में मन लगेगा, शांति महसूस करेंगे और ज़्यादा तनाव मत लीजिए, क्योंकि ये चीज़ें फिर आपके सोचने समझने की शक्ति को कम कर देगा, तो तनाव बिल्कुल भी ना पालें। तो आज जोश से भरा दिन है, समाज सेवा में भी लगे रहेंगे और आपके हाथों से किसी न किसी तरह से लोगों की मदद आज होगी, सेवा भाव रहेगा। और यहाँ पर जो सूर्यदेव हैं आपके ख्याति को बढ़ाएंगे और मंगल गुरु जो है संतान की उन्नति करवाएंगे। जो आपके लिए शुक्र है, पेट का थोड़ा सा आपको ख्याल रखने को कहते हैं, गैस वगैरह की प्रॉब्लम परेशान कर सकती है। हालांकि परिवार में मांगलिक कार्यक्रम होगा। जो युवा वर्ग हैं रोजगार की तलाश में हैं तो आज मेहनत ज़्यादा करना है, प्रयास करते रहें। जो लोग का खुद का काम है दूसरों के भरोसे ना छोड़ें, हर तरफ नज़रें बनाए रखें, ज़्यादा उधार ना दे वरना हानि होगा। नौकरी में उच्चाधिकारी की निकटता का लाभ मिलेगा। प्रेम संबंध में उपहार, मान सम्मान का लाभ होगा। और इस समय नौकरी करते हैं, कार्य क्षेत्र में थोड़ी सतर्क रहिएगा, किसी पर आंखें बंद कर भरोसा करना ठीक नहीं। शुभ रंग फिरोजी भाग्य साथ निभाएगा, सत्तर प्रतिशत भाग्यांक छः है। तो काफ़ी समय से चली आ रही स्वास्थ्य की समस्याओं से छुटकारा मिलेगा और धन आज कहीं भी इन्वेस्ट ना करें। वैसे व्यवसाय में, व्यवसाय को लेकर अगर यात्रा करते हैं तो आपके लिए ठीक है, लेकिन आज खाली समय में बहुत सारा खाली समय मिलेगा, अपने मनपसंद कार्य को कीजिएगा। धन्यवाद। हम लाइफ से मैच करें तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।